Hello students, welcome back BBVN online class. आज हम पढ़ेंगे त्रयोदशः पाठ विमानयानम रचयामः। यानी कुछ बच्चे हैं जो विमान की रचना करना चाहते हैं, हवाई जहाज़ बनाना चाहते हैं, आकाश की सैर करना चाहते हैं, जो सूर्य चंद्रमा ये हैं, ग्रह नक्षत्र हैं, उनकी गणना करना चाहते हैं, गिनती करना चाहते हैं और जो पीड़ित दुखी किसान है उनकी पीड़ा को वो दूर करना चाहते हैं। तो ये एक बच्चों की एक कल्पना है, एक उनका आ, सोच है कि वो ऐसा कुछ करना चाहते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे विमानयानम रचयामः। तो राघव माधव सीते ललिते विमानयानम रचयामः नीले गगने विपुले विमले वायु विहारम करवामः। यानी बच्चे बोल रहे हैं, हे राघव, हे माधव, हे सीते, सीता, हे ललिता, आओ हम सब क्या करते हैं, विमानयानम रचयाम रचयाम हम विमान की रचना करते हैं, हम एक हवाई जहाज़ की रचना करते हैं, एक हवाई जहाज़ हम निर्मित करते हैं। नीले गगने विपुले विमले, यानी नीले गगन में, नीले आकाश में, संपूर्ण विपुले यानी इतना विस्तृत जो आकाश है, नीला जो गगन है, विमले और स्वच्छ स्वच्छ और विस्तृत आकाश में वायु विहारम करवा में और हम विमान की रचना करके, विमान को बना के जो नीला और विस्तृत स्वच्छ हमारा जो आकाश है उसमें हम वायु विहार करेंगे और करने की इच्छा करते हैं। उन्नत वृक्षम तुंग भवनम क्रांतावकाशम खलु याम कृत्वा हिमवंतम सोपानम चंद्रलोकम प्रविशाम। उन्नत वृक्षम यानी ऊंचे जो वृक्ष हैं, ऊंचे ऊंचे वृक्षों में तुंग भवनम, ऊंचे ऊंचे जो भवन है उनको क्रांतावकाशम खलु याम है, खलु यानी निश्चिति। और हम निश्चित ही क्या करेंगे, जो उन्नत जो वृक्ष हैं, जो ऊंचे ऊंचे वृक्ष हैं, ऊंचे ऊंचे भवन जो है, उनको हम पार करके जाएंगे। हम आकाश में वायु विहार करेंगे विमान के द्वारा, तो हम जो भी ऊंचे ऊंचे वृक्ष आएंगे हमारे बीच में, ऊंचे ऊंचे जो भवन आएंगे, उनको सबको हम निश्चित ही पार कर जाएंगे। ऐसे बच्चों के मन में होता है ना कि मैं वहाँ तक उड़ूँगा, वहाँ तक उड़ूँगा। एक पतंग भी अगर वो उड़ाते हैं तो ऐसे बोलते हैं कि मेरी पतंग तो उससे ऊंची जाएगी, उससे ऊंची जाएगी, उस घर से ऊंची जाएगी, है ना। ऐसे तो बच्चों में ये एक जिज्ञासा है, एक इच्छा है, एक उत्साह है उनको विमान बनाने के लिए और आकाश में वायु विहार करने का उनमें एक जज्बा है। कृत्वा हिमवंतम सोपानम चंद्रलोकम प्रविशाम। देखिए वो हिमवंतम जो हिमालय के जो पहाड़ हैं, जो बर्फ़ के जो पहाड़ है, हिम यानी बर्फ़ के जो पहाड़ है, सोपानम सीढ़ी, हम वो बोलते हैं कि हम बर्फ़ की जो है, बर्फ़ के जो पहाड़ों की है उनकी तो हम सीढ़ी बनाएंगे और कहाँ जाएंगे, चंद्रलोकम प्रविशाम, और चंद्रलोक में प्रवेश करेंगे। हम चंद्रलोक जाएंगे, किससे जाएंगे, जो बर्फ़ की जो पहाड़ें हैं पहाड़ हैं, बर्फ़ के जो हिमालय हैं, <clears throat> उनके, उनकी सीढ़ी बना करके हम चंद्रलोक जाएँगे। ठीक है? फिर है शुक्रश्च चंद्र सूर्यो गुरुरिति गृहान ही सर्वान् गणयाम विविधा सुंदरताश्च चित्वा मौक्तिक रचयामः। बच्चे आगे क्या बोलते हैं कि शुक्र जो ग्रह नक्षत्र है उनके बारे में बोल रहे हैं कि शुक्र, चंद्र, सूर्यो, सूर्य और गुरु यानी बृहस्पति इति, गुरु इति, इसमें इति मिलाया हुआ है तो शुक्र, चंद्र, सूर्य और जो बृहस्पति जो ग्रह है, ग्रहान ही सर्वान गणयाम, यानी इन सभी जो ग्रह हैं इनको हम गिनेंगे, इनको हम देखेंगे, इनकी हम गणना करेंगे। विविधा सुंदरा सुंदर तारा चितवा, चितवा यानी इनको चुनेंगे गिन करके, विविध जो अनेक प्रकार के जो सुंदर सुंदर तारे हैं उनको चुन करके क्या बनाएँगे, मुक्ति हारम रचियाम है, मुक्ति हार बनाएँगे, हार बनाएँगे सुंदर सुंदर तारों को। ये बच्चा, ये जो है बच्चों की कल्पना है, एक उनका एक उत्साह है कि हम वायु विहार करेंगे, हम आकाश में चलेंगे, हम ऊँचे ऊँचे जो वृक्ष हैं, ऊँचे ऊँचे जो घर हैं, भवन हैं, हम उनसे भी ऊँचे उड़ उड़ के जाएँगे और जो बर्फ़ की जो पहाड़ियाँ हैं उनकी सीढ़ियाँ बना के हम चंद्रलोक जाएँगे और फिर वहाँ जाके जो भी हमारे ग्रह, सूर्य, चंद्र है ना, शुक्र और बृहस्पति जो ग्रह है, गुरु, इन सबको हम गिनती करेंगे और जो विविध प्रकार के अलग अलग प्रकार के जो सुंदर सुंदर तारे हैं उनका हम क्या बनाएँगे, मोतीहार बनाएँगे। अब्दु अम्बुदमाला में अम्बुरभूषा में आदा ये वही प्रतिया में दुखित पीड़ित कृषिक जनानाम गृहेशु हर्ष जनिया में। फिर आगे वो क्या बोलते हैं कि हम वापस आते समय क्या करेंगे, अम्बुदमाला, बादलों की माला से, बादलों की माला और अंबर भूषाम, जो अंबर की जो भूषणता है, अंबर की जो शोभा है, अंबर की जो सुंदरता है, यानी आकाश, अंबर यानी आकाश, अम्बुद यानी बादल, तो बादलों की माला और अंबर यानी आकाश की जो शोभा है वो आधा ये है ना, ही प्रतियाम, वहाँ से लेकर आएँगे, लौटते हुए लेकर आएँगे। दुखित पीड़ित कृषक जनानाम गृहेशु हर्ष जनियाम, और दुखी और पीड़ित जो कृषक लोग हैं, जो किसान लोग हैं, उनके घरों में हम ये प्रदान करेंगे, उनको शांति पहुंचाएँगे, उनको प्रसन्नता प्रसन्नता प्राप्त कराएँगे। ये सब चीज़ें हम ला करके, ऐसा बच्चों की एक कल्पना है, वो एक ऐसी कल्पना कर रहे हैं कि हम सब कुछ विमान की रचना करेंगे और उस विमान के द्वारा हम आकाश में उड़ेंगे। आकाश में ये सारी चीज़ें जो मैंने बताई है आपको, वो सब ये करना चाहते हैं। और जो दुखी और पीड़ित जो किसान हैं उनकी पीड़ा को भी वो छोटे बच्चे हैं वो समझ रहे हैं, तो बोल रहे हैं कि उनके घर में भी हम आनंद की प्राप्ति कराएँगे, हर्ष की प्राप्ति कराएँगे, उनके घर में भी हम आकाश आकाश से खुशियाँ लाएँगे। वहाँ की जो सुंदरता है, जो शोभा है, वहाँ की जो भी मुक्तिक मालाएँ हैं, हम सब ला, लाएँगे और उनको हम प्रसन्नता प्रदान करेंगे। ये आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट करेंगे हम question answer. Okay, bye, thank you.